के लिए आ, सबसे पहला जो सेगमेंट है वो है क्वेश्चन फॉर द prelims. तीन सवाल मैं आपसे पूछूँगा, तीन एमसीक्यूज आपसे पूछे जाएँगे, पंद्रह पंद्रह सेकंड का आपको टाइम मिलेगा और आपको इसका आंसर देना है सिर्फ और सिर्फ पोल के अंदर। मुझे बताइए क्या आपके लिए करेक्ट है। ये खास तौर पे आपके लिए मैंने सेगमेंट शुरू कर रखा है। 2021 को जो टारगेट कर रहे हैं बच्चे उनको बहुत फायदा पहुंचेगा Daily MCQs का। तो पहला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा, व्हाट इज पाइथन 5? कल न्यूज में पढ़ा था, क्या है पाइथन 5? कभी-कभी न्यूज में जो आता है, आपके पास तीन ऑप-, चार ऑप्शंस। ये इजराइल रडार सिस्टम है, इंडिया का इंडिजीनियस एंटी मिसाइल प्रोग्राम है, ये अमेरिकन एंटी मिसाइल सिस्टम है, या फिर इनमें से कुछ भी नहीं। आप मुझे बताएँगे सही आंसर क्या है। पोल्स का इस्तेमाल कीजिएगा, पोल्स के अंदर आप मुझे बताइए क्या होगा यहाँ पे right answer. Okay, so answer आ चुका है। तो देखिए भाई, सिर्फ 22% बच्चों ने इसका आंसर सही दिया है, क्योंकि आपने कल न्यूज तो पढ़ी पर उसको रिवाइज नहीं किया है ना। कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने रिवाइज नहीं किया। ना तो ये इजराइल का रडार सिस्टम, ये इजराइल का था, इंडिया ने अडॉप्ट किया है, पर ये रडार सिस्टम नहीं है, और ना ही ये इंडिया का एंटी मिसाइल प्रोग्राम। ये दोनों ऑप्शन गलत है। अमेरिका वाला तो खैर गलत ही था। आंसर इस केस में नन ऑफ the above है, because Python 5 कल ही आपको न्यूज में बताया था दोस्तों, पाइथन 5 जो है एयर टू एयर मिसाइल है, ना ये रडार सिस्टम ना ये कुछ और, ये एयर टू एयर मिसाइल है जिसे बनाया है built by Israeli weapon manufacture Rafael advanced defence system ने इसको बनाया है, और इंडिया ने इसको रिसेंटली टेस्ट किया था गोवा में। <clears throat> तो अपने जो, अ, तेजस जो हमारे एयरक्राफ्ट है उसमें हमने इसको और, और अभी ऑफिशियली इसको अडेप्ट किया गया है, हमारे वेपन सिस्टम में इसको अपनाया गया है। तो answer has to be D. Question number <clears throat> two, question number two. Now question में आपको बताना कि कौन सी स्टेटमेंट जो है करेक्ट है। All natural earthquakes take place in the lithosphere. All earthquake point of initial rupture is called hypocenter. According to the present zoning map, Assam fall in zone number 5. आपको मुझे बताना इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही होगी। कल आपको असम अर्थक्वेक के बारे में मैंने बताया था, अगर आपको याद हो, और अथ-, असम अर्थक्वेक जो आया है 6.4 रिक्टर स्केल पे, उसके बाद ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है, आपको इसके बारे में पता रहना चाहिए।
तो क्या है राइट आंसर? देखिए इस केस में तीनों के तीनों statement all three are absolutely correct दोस्तों, तीनों स्टेटमेंट सही है। जितने भी नेचुरल अर्थक्वेक हैं वो सब लिथोस्फेयर में आते हैं। लिथोस्फेयर कहां से कहां तक होता है? लिथोस्फेयर आप देखेंगे जो शुरू का फर्स्ट 200 किलोमीटर आपके सरफेस से लेकर के जो पहला 200 किलोमीटर एनसीईआरटी के हिसाब से जो आपका डिस्टेंस है वर्टिकली, इसके अंदर आपका ऊपर वाला 35 किलोमीटर तक का आपका क्या आ गया, क्रस्ट, और बाकी पोर्शन है अपर मेंटल। ये दोनों मिलकर के बनता है लिथोस्फेयर। तो जितने भी नेचुरल अर्थक्वेक हैं वो आपके लिथोस्फेयर में आते हैं। <clears throat> मैंने कल आपको बताया था कि जहां से शुरुआत होती है अर्थक्वेक की उसे हम कहते हैं हाइपोसेंटर। हाइपोसेंटर और फोकस एक ही बात है, हाइपोसेंटर और फोकस एक ही बात है। हाइपोसेंटर के ऊपर जो होता है वो एपिसेंटर आपको बताया था मैंने, उसके ऊपर जो है वो एपिसेंटर है। और थर्ड स्टेटमेंट सही है आपका, आसाम जो है जोन फाइव में आपका आता है। जोनिंग की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं कि इंडिया में एज ऑफ now चार जोन है। पहले पांच थे, जोन वन को अभी मर्ज कर दिया गया, तो अभी इंडिया की शुरुआत ही जोन टू से, जोन टू थ्री फोर फाइव। और इसके अंदर आपके कैटेगराइजेशन जो है हम लोगों ने किया है, अगर आप ध्यान से यहां देखेंगे आपको जोनिंग नजर आएगी। देखिए जितना ज्यादा डार्क कलर आपको दिख रहा है उतना ज्यादा खतरा, उतना ज्यादा डेंजर है। तो पूरा का पूरा नॉर्थ ईस्ट अगर आप देखोगे तो पूरा का पूरा नॉर्थ ईस्ट इंडिया जोन फाइव में आता है। ये उतना ही रिस्की, उतना ही रिस्की है जैसे जोन आपका बाकी यहां देखिए कुछ पार्ट जम्मू कश्मीर के हैं, कुछ हिमाचल के हैं, इवन, अ, उत्तराखंड में कुछ पार्ट बहुत खतरनाक है, है ना। गुजरात में सबको याद है भुज के अंदर जो आया था अर्थक्वेक गुजरात का, तो सबसे ज्यादा इंडिया में जहां रिस्क है ना आज अर्थक्वेक का, या तो वो गुजरात का ये बेल्ट है या फिर पूरा नॉर्थ ईस्ट इंडिया और कुछ आपके हिमालयन स्टेट्स। तो ये इंडिया में याद रखना भाई कि इंडिया की मैपिंग के हिसाब से हमारे जोन वन अब जो है वो खत्म कर दिया, जोन टू थ्री फोर फाइव के हिसाब से हमारे जोन है। और आसाम किसमें आएगा ये पूछा जाएगा सवाल, क्योंकि आसाम अर्थक्वेक है तो पूछा जा सकता है। तीसरा और आखिरी सवाल आज का, आप मुझे बताएंगे कि इसमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है रिगार्डिंग एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड। ये भी आपको मैंने कल क्लास में करवाया था। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? फर्स्ट स्टेटमेंट कहती है ये short term debt financing facility है for investment in viable product projects for post harvest management infrastructure. Number two, it will be managed and monitored by small farmer agri business consortium. दोनों में से आपके हिसाब से सही स्टेटमेंट जो है उसका आप मुझे आंसर बताइए।
<clears throat> आखिरी पाँच सेकंड। कल हमने क्लास में इसको डिटेल में डिस्कस किया है, अगर आपको याद हो। इसके केस में आपके दोनों ही गलत है। क्या पहली बात बताइए, क्या ये short term debt financing facility है? जी नहीं, कल ही आपको बताया था ये आपका शॉर्ट टर्म नहीं है, ये मीडियम से लॉन्ग टर्म की डेट फाइनेंस फैसिलिटी है एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, जिसे बनाया जाएगा अगले 10 साल के लिए, यानी 2020 से 2029 तक बनाया जाएगा। और दूसरी स्टेटमेंट ये है कि इसको मैनेज और मॉनिटर करने का काम है मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम MIS का, ना कि small agriculture agri business consortium. तो आंसर इसमें right answer has to be D. I hope guys कि थोड़ा सा रिवाइज आप लोगों ने किया, रिवीजन आप लोगों ने की, मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ। और रिवीजन बहुत जरूरी है। रिवीजन देखो, हम लोग बहुत, अ, स्टेटमेंट हम बहुत पढ़ते हैं, इंफॉर्मेशन सारा दिन इंफॉर्मेशन एब्जॉर्ब करते हैं, पर जब तक उसको प्रैक्टिस नहीं करोगे ना, मैं एक बात आपको बता सकता हूँ, बिना प्रैक्टिस के कभी परफेक्शन नहीं आएगी। तो प्रैक्टिस करो। और जो मेरी बुक है, यही प्रैक्टिस क्वेश्चंस के ऊपर मेरी बुक है 1000 प्लस के नाम से बुक है, जो अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है, आप जाकर के देखिए। टॉप 35 में चल रही है बुक, यूपीएससी कैटेगरी में टॉप 35 में ये बुक है 1000 प्लस, आपको बहुत फायदा होगा।